असलाम वालेकुम, वेलकम को लॉजिकल तिंकर्स असलास्स टुटूरियल में हमने length measurement unit का इसके दो पार्ट होते हैं एक होता relative length और दूसरी होता है absolute length इससे पहले वाई टुटूरियल में हमने relative length पढ़ा था आज क्या पढ़ेंगे हम? absolute length absolute length क्या है? are specified when web page designer is aware of the physical properties of the output device हम किसी भी जो है अपने content की length को जो है absolute value ले ले अब इसमें तो units used होते हैं वो काफी सारे होते हैं मैं जो यहां पे 5 यूज़ कर रहा हूं कौन सा है? IN है, CM, MM, PT और PCA तो यह जो है मेरा body का tag है इसमें मैंने 3 heading use की गी H2, H3, H4 और दो और ले लेता हूं मैं H5 यह होगी मेरी heading 5 और H6 यह होगी मेरी heading 6 अब जो है मैं पे CSS अपलाए करता हूं स्टाइल में जाकर इनको यह unit assign करता हूं H2 font size इसका मैंने किया 10 I packet close इसी तरी यह से जो है H3 font size इसका मैंने रखा 10 cm semicolon अपर close bracket अब मैंने ली H4 को call कराया इसका font size रखा मैंने 10 mm फिर close bracket अभी इन तिनों पे apply करके देखता हूं H2 पे किया है H3 पे और H4 H2 का unit किया है 10 inch 10 cm इसका 10 mm मैंने life किया इसका मैं size थोड़ा चोटा करता हूं इसका मैं 2 inch कटता हूं फिर life किया है इसका oven कर दिया इसका मैंने 5 cm और इसका भी 5 mm अब यह जो है अब यह जो है तीनों का side जो है show होगे H2, H3 और H4 इसके और H5 और H6 जो है मैंने इसके apply नहीं किया था तो इन पे apply भी नहीं किया था तो इन पे apply भी नहीं किया आप मैंने तीन यूज करके दिखा दी है उसके वाइड डेफॉल्ट जो है जो इसका form size कह रहे है इसकी length कह रहे है वो कैसे यूज की जाती है पी x से यूज की जाती है यह पिर percentage से यूज की जाती है जहाता जो unit use होता है वो px के यूज होता है यह फिर percentage के यूज होता है